आज हम लोग एक अर्भूत पचम को आपके साथ बाटना चाहते हैं और उसके दवारा हम लोग अपने जीवन में अपने विश्वास और कर्म को देखेंगे उस घटना से और उस घटने को हम लोग एक इतिहास की घटना से भी जोड़के देखेंगे और अपने विश्वास और काम को हम लोग आखेंगे कि हमारा विश्वास कैसा है तो आई हम लोग परमेश्व का वचन देखते हैं यह मिलता है मर्कुस रतिसू समचार उसका चौथा अध्याय पत संख्या 35 से लेकर 41 तर यहां परमेश्व का वचन कहता है उसी दिन जब आज होई तो उसने चेड़ों से कहा आओ हम पार चले और भीड को छोड़कर जैसा वाद था वैसे ही उसे नाव पर साथ ले चले और उसके साथ और भी नावे थी तब बड़ी आंधी आई और लहरे नाव पर यहां तक लगी ति वह पानी से भरी जाती थी पर वह आप पि चैन हो गया और उन से कहा तुम क्यों डखते हो क्या तुम्हें अब तक विश्वास नहीं है वे बहुत ही तर गया रापस में बोले या कौन है कि आंधी और पांधी वीज किया गया मानते है और दूसरी घटना जिसका हम लोग इस संदर्व में जिकर करने वाले हैं और इस जहांच की है जो विश्व का दूसरा सबसे बड़ा जहांच कहा जाता है और सबसे प्रसिद जहांच जो उनिश्वी सदाब्दी का था अर्मस टैक्टैनिक हम जानते हैं कि वह एक ऐसा जहांच था जो ब्रिटन का यूके का जो लीवर्पूल में बना था और सौथ हैंटन सिटी से नियॉर्ण सिटी को जा रहा था और उसकी पहली यात्रा करने के लिए बहुत से राइस बड़े-बड़े लोग वेल्दियस लोग उस जमाने के तकरीबन क्रुव मेंबर और हर एक लोगों को जो उसमें थे मिला करके तकरीबन सवा 2,000 के लोग उसमें शामिल थे और हम लोग देखते हैं कि तकरीबन 1,500 लोग जब दुरघटना होती है टाइटैनिक अपने पहली यात्रा के दौरान तो वो मारे गए उस पानी में टूबने के लाए और जो टाइटैनिक है लोग कहते हैं जो उनके गवाह बचे की टाइटैनिक टूट गया था वो एक आ झालां गण्डा के 40 निट बाद वह दूप जाता है तो इस ढूखत घटना से देखते कि और कि सौध हेंटन से जो न्यूयोंक से जा रहा था और जो लिवरबुल में बना था और हम लोग देखते हैं इस घटना में कि जब एश्यू अपने चेलों के साथ है जो सांज होती है एश्यू जानता था वो क्या करेगा अपने चेलों को कहता है कि आओ हम नौ के से इस पार चलते हैं और वो पीछे नौ के पीछे तरफ सो गया और बड़ी आंधी आई ये परमेश्यू की तरफ से उनकी विश्वास को परखने के लिए विश्वास का आगलन करने की विश्वास का आइना लिखाने के लिए एक आइना था परमेश्यू की तरफ से और वो अपने गुर्रू रिश्य को खोजते हैं और जब उसे पीछे सोता हूँआ जानकर जगाने जाते हैं और जब रिश्य उठता है तो वो चैता है अंदी को ठाम्जा शान्प्र और रान्दी और तुपाण एकाईट ठामजा फीसे और एश्व उपने चेलों की अर्मों तर कहता है तुम की दरते हो क्या तुम्हें अब तक विश्वास नहीं है और इस घटना से चेले बहुत दर जाते हैं क्योंकि वो सोचते हैं कैसा मनुश्य है कि यान दिया पानी पी उसकी आग्या मानते हैं तो यहां लोग देखते हैं वो बड़ा जहांदस्य बड़े तैन्ट को लेकर जा रहा था लेकिन विश्वास पर में नहीं और उस जाज को चनाने वाले नेवी ऑफिसर का नेवल ऑफिसर का कहना था लेकिन देखते हैं अपने पहली याद्रा के दौरान बहुत दुखत रास्ती के साथ बहुत दुखत घठना के साथ अपने सफर के चौथे दिन के लिए अधिरात को टाइटैनिक जूप जाती है और हम लोग अपने विश्वास में गिरने के कारण और परमेश्यों को हम लोग मौका नहीं देते हैं जो आज उस घठना से याद करके हम लोग सीख सकते हैं एस एशुमसी की घठना को देखते हुए जो 2000 साल पहले हमारे कुस्तपों में दर्ज है और यह जो बीटी घठना यह कि आम लोग को इस जीवन से संसार से पाप के समुद्र से निकलना है और अपने आपको दिन करना है और अपने कर्मों की परनतुर परमेश्यों को दर्दोर साकरना उनका वचन जो हमारे साथ है यह उन जेलोंके अलावे पीछे में हमें थिंता नहीं करनी आंधी आए अए और हम उने आए उनमा विपतियों को डाट पाएंगे और थम जाएंगे तो यहां हम लोग देखते हैं इस बचन के दौरा और हम लोग सीखते हैं जाए हम लोग कितने वी बड़े काम करने जाए हम लोग कितनी वैपूची बना लें लेकिन अपने करमों कभी भी हमें इसलां तक फिल्म बन चिकिए उस पे किताब बन चुकी उसरीयस त्माम घटना उसको पसीद ने हैं और ऐसम सीखते है जो घटना हां अन्वाले के दुनिया के करोड़ों हो जाते हैं और हम लोग तुपन क्या आग या कोई भी विमारी से नहीं देंगे जैसे आज लोग ढ़ते हैं विमारी के नाम से और तमाम बीपत्यों से जो कहते हैं अपने मुह से क्या हुआश्यु नाश वे जाएंगे लेकिन अगर हम लोग परमेश्व के वचन के साथ रहेंगे यदि भी हमारा वि उनके बुलाया चुने जाने के करण हम लोग उसने के सफ़र को उस भुवंटर को पार करेंगे अपने मंजिले पहुंचेंगे और वांधी अप्टुपान हरेक बीमारी और हरेक प्रोब और हरेक तक्लिफ हरेक विपत्ती थम जाएगी और हमसा कुशल इस जीवन से कुरूस सब्सक्राइब को प्रवेश करें तो हरे सुनने वाला इस वीडियो के तरह आशीत होने पाए और हम आशा करते हैं कि आप लोग को युडियो बहुत अच्छा लागा और आप आगे भी हमारा चैनल देखते रहें का और सारी महिमा अपने परिवार के साथ अपने दोस्तों सब्सक्राइब करें और सारी महिमा उसके पुत्र प्रवेश्यों स्वीश्य मसिया और पवित्रात्म को दीजिएगा हरे को बहुत बहुत धनेवाद प्रवेश्यों में आपने